Good evening my dear student, this is Ankit Kumar and I welcome to you Adhyan Adda. तो Adhyan Adda के इस एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पे आप सभी का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं हिस्ट्री का चैप्टर Chapter 4 का जो भी Subjective Question Answer रह गया था, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि पार्ट 2 में कुछ क्वेश्चन आंसर होंगे, वह सारे क्वेश्चन आंसर आपको इस पार्ट 2 में देखने को मिल जाएंगे। इससे पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो है पहला पार्ट में हो चुका है और यह भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर आपको देखने को मिलेंगे इस सेक्शन में, यानी कि इस पार्ट में। इसलिए जिन बच्चों ने नहीं देखा है वह जा करके जरूर देखिएगा, आपको वह पार्ट भी बहुत अच्छा लगेगा। उसका लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, एक प्लेलिस्ट के रूप में है, 12th history Q&A करके होगा, आप जा करके देखिएगा, वहां पे ढूंढिएगा, आपको मिल जाएगा। ठीक है, इस चैप्टर का नाम आप सभी को पता है, जो इस चैप्टर का नाम है विचारक विश्वास और इमारतें। Most important subjective question answer इससे रिलेटेड इस चैप्टर में आपको देखने को मिल जाएंगे। वैसे क्वेश्चन आंसर जो कई सारे एग्जाम में लगातार पूछे गए हैं और कुछ ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जो आने वाले एग्जाम में जिसके पूछे जाने की संभावना बनती है। 2024 में जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं, जिनका फोकस है कि 2024 में वो बोर्ड का एग्जाम देंगे, उनके लिए सेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और आपको पता है मेरे आंसर्स जो होते हैं, क्वेश्चंस के आंसर खास करके सब्जेक्टिव के, वह थोड़े से अलग होते हैं जो आपको जनरली नहीं मिलने वाला है कहीं भी। ठीक है, और किन बोर्ड के बच्चों के लिए हेल्पफुल होने वाला है, तो बिहार बोर्ड के लिए होने ही वाला है, झारखंड बोर्ड के लिए भी होगा। इसके अलावा बिहार के अलावा झारखंड, उसके बाद उत्तराखंड, उसके बाद राजस्थान, उसके बाद उत्तर प्रदेश, उसके बाद मध्य प्रदेश और लास्ट में छत्तीसगढ़ का भी क्वेश्चन हम लोगों ने देखा था। तो बहुत सारे बोर्ड एग्जाम में यह क्वेश्चन आपको हो सकता है आने वाले समय में देखने को मिल जाएगा। सेशन को आगे बढ़ाते हैं। आज जो है, आज जो वेडनेसडे है और वेडनेसडे को पॉलिटी हिस्ट्री होती है, आप सभी को पता है, और इसका जो टाइमिंग है 8 बजे रखा गया है। ठीक है, डेली 8 बजे शाम में क्लास होती है, एक दिन ज्योग्राफी, एक दिन पॉलिटी और एक दिन हिस्ट्री। आप नोटिफिकेशन के लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। इसके अलावा आप Adhyan Adda का टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहां से भी आपको नोटिफिकेशन, जरूरी सूचनाएं और साथ ही साथ पीडीएफ भी आपको वहां पे मिल जाया करेगा। इसके अलावा मैं आप लोगों से बहुत नाराज हूँ, पूछिए क्यों सर? क्योंकि आप लोग शेयर नहीं करते, शेयर नहीं करते और इस वजह से वीडियो का जो व्यू है या कहीं ना कहीं नीचे चला गया है। मैं आपसे बार-बार कहता हूं कि आपकी बहुत बड़ी भूमिका रहने वाली है इस चैनल को आगे करने में, मुझे सपोर्ट करने में, तो आप अपनी भूमिका जो है आप इसमें आप बढ़ चढ़ कर भाग लीजिए। मैं आपसे कुछ नहीं मांगता, बस एक सीधा सा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब मांगता हूँ, उसमें भी आप लोग बहुत ज़्यादा कंजूसी करते हैं। अब आप ही बताइए, अगर मेरा मॉरल डाउन होगा तो मैं कोई नया सब्जेक्ट कैसे शुरू कर पाऊंगा? मैं साइकोलॉजी की क्लास शुरू करने वाला था, अब मैं आपका जो ये है ना, जो आप शेयर करते हैं, ठीक है, ये जो व्यू जा रहा है ये आप देख करके मैं शुरू करूंगा, क्योंकि आप लोग शेयर नहीं करते हैं सेशन को और इस वजह से व्यू बहुत कम जा रहा है। अगर मेरा मॉरल डाउन होगा तो मैं आपको अच्छे से नहीं पढ़ा पाऊंगा। फिलहाल हम तीन ही सब्जेक्ट को लेकर के आगे बढ़ेंगे, देखते हैं नेक्स्ट वीक क्या रहता है, ठीक है। इसके अलावा और नहीं तो आप लोग शेयर करना शुरू कर दीजिए। सेशन अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ ही साथ कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि साइकोलॉजी मैंने कभी नहीं पढ़ा है, ठीक है, और फिर भी मैं आपको पढ़ाने के लिए तैयार हूँ। मैंने इकोनॉमिक्स पढ़ा है लेकिन मैंने साइकोलॉजी नहीं पढ़ा है, क्योंकि ट्वेल्थ में मेरा बायो था और टेंथ में आप सभी को पता है सब सब्जेक्ट होता है, लेकिन जो ग्रेजुएशन मैंने किया वो पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री और इकोनॉमिक्स से मैंने किया, ठीक है। मैं इकोनॉमिक्स छोड़ करके आपको साइकोलॉजी पढ़ाने के लिए तैयार हुआ। इसके पीछे कुछ रीजन हो सकता है, मे बी आपकी डिमांड हो सकती है, ठीक है। चलिए ठीक है, आपकी डिमांड सर आंखों पे, लेकिन मैं आपसे जो उम्मीद करता हूं कि आप कम से कम लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को और लास्ट में कमेंट कर दीजिएगा। लेकिन शेयर कौन करेगा, शेयर भी तो करिए ताकि इस वीडियो को थोड़ा सा बूस्ट मिले, चैनल थोड़ा आगे हो, थोड़ा सा ग्रो करे और मुझे भी थोड़ा सा अच्छा लगे। तो कहीं ना कहीं आपकी बहुत बड़ी भूमिका रहने वाली है, इसलिए तो आप लोग शेयर जरूर कीजिएगा। हालांकि मैं मजाक कर रहा था, मैं शुरू कर दूंगा, ठीक है, शुरू कर दूंगा मैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, घबराइए नहीं, शुरू हो जाएगा साइकोलॉजी की क्लास। स्तूप क्यों और कैसे बनाए जाते थे, चर्चा कीजिए। राजस्थान बोर्ड 2016 में पूछा गया है। और स्तूप क्यों और कैसे बनाए जाते थे वर्णन कीजिए, झारखंड बोर्ड 2022 और उत्तराखंड बोर्ड 2014 में पूछा गया है, मतलब 12 में पूछा गया। अब एक बात बताइए, उत्तराखंड के बच्चे और राजस्थान के बच्चे यह कहकर यह क्वेश्चन छोड़ देते कि यह तो झारखंड के बोर्ड में, पहले झारखंड के बोर्ड में पूछा गया 2012 में, 14 में उत्तराखंड और 16 में राजस्थान में पूछा गया। तो राजस्थान और उत्तराखंड के बच्चे यह कहकर इस क्वेश्चन को छोड़ देते कि यह तो झारखंड के बोर्ड में पूछा गया, इससे मुझे क्या लेना देना। अब बताइए उन इस क्वेश्चन से उनको क्या लेना देना होता, ये 2014 और 2016 के एग्जाम में उत्तराखंड और राजस्थान के बच्चों को समझ में आ गया होता, ठीक है। तो इसलिए मैं बार बार कहता हूं कि अगर एक एग्जाम में पूछा गया है तो इसके दूसरे एग्जाम में भी पूछे जाने की संभावना बनती है, क्योंकि क्वेश्चन का ही उलटफेर हो रहा है, एक क्वेश्चन अलग अलग बोर्ड एग्जाम में देखने को अलग अलग समय में मिल रहा है। इसलिए जो मैं क्वेश्चन आंसर करवाता हूं आप उसके स्क्रीनशॉट लेते चलिए और साथ ही साथ नोट्स बना नोट्स बनाते चलिए, ताकि आपको एग्जाम के समय में रिवीजन करने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आंसर पे चलते हैं अपने, स्तूप क्यों और कैसे बनाए जाते। सबसे पहले स्तूप क्यों बनाए जाते थे? यह जो एक प्रकार का धार्मिक स्मारक होता था, स्मारक इन द सेंस जो बौद्ध भिक्षु या बौद्ध धर्म के अनुयायी जो मर जाते थे, ठीक है, उनकी याद में बनाया जाता था, उनकी हड्डी, दांत, इस सबके शरीर के कुछ अंग को लेकर के, जो बौद्ध धर्म का महत्वपूर्ण हिस्सा माना जाता है।
मुख्यतः स्तूप को बनाने के पीछे मुख्य कारण, मुख्य दो कारण हो सकते हैं। पहला कारण क्या है? पहला कारण है महापरिनिर्माण की स्थली के रूप में जो बौद्ध, गौतम बुद्ध मरे, मरने के जब वो मरे तो उस घटना को बौद्ध धर्म में महापरिनिर्वाण कहा गया, ठीक है। इस महापरिनिर्वाण की स्थली के रूप में बुद्ध की स्मृति का समर्पण, यानी कि बुद्ध की याद में हम स्तूप बना देते हैं ताकि हम उनको किसी तरह का भेंट कर पाए, ठीक है, उनके मरने के उपरांत। उसके बाद दूसरा है महाबुद्ध महत्वपूर्ण बौद्ध संग्रहालयों के रूप में प्रयोग होने का समर्थन, यानी कि जो स्तूप है इसको बना दिया जाएगा और बाद में एक तरह से संग्रहालय के रूप में उसका प्रयोग होगा, जो है दर्शक हम और आप, ठीक है, पर्यटक देखने को जाएंगे और फिर वहां से क्या होगा, बुद्ध धर्म के बारे में जाएंगे, जानेंगे और साथ ही साथ सरकार को रेवेन्यू की भी प्राप्ति होगी, ठीक है। ये दो महत्वपूर्ण रीजन थे। और कैसे बनाए जाते थे, यह तो था क्यों बनाया जाता था, इसके बाद कैसे बनाए जाते थे उसके बारे में बात करेंगे हम लोग। ये मैंने आपको डिस्कशन किया पिछले क्लास में। कुछ बच्चा कह रहा था, एक बच्चे का कमेंट में देख रहा था कि पहली बार देखा हूं मैं कि आर्ट्स के एग्जाम में भी, आर्ट्स सब्जेक्ट में भी, आर्ट नहीं आर्ट्स सब्जेक्ट में भी जो पिक्चर है यह बनाया जाता है। तो आपको अभी तक पता ही नहीं है, आर्ट्स सब्जेक्ट में अगर आपको नंबर लाने हैं, नंबर उठाने हैं, तो आपके आंसर राइटिंग बहुत गजब के होने चाहिए। और दूसरा, आपके अगर उससे रिलेटेड अगर आपको पिक्चर मिले तो आप मैप, पिक जो भी आप हो सकता है उसको आप ड्रॉ जरूर करिएगा, ठीक है, आपके पूरे नंबर मिलेंगे। क्योंकि जो सिविल सर्विसेज की तैयारी करते हैं एस्पिरेंट, उनका कॉपी आप देखिएगा तो वह जरूर पिक्चर जरूर ड्रॉ करते हैं, चाहे वो फ्लो चार्ट हो, डायग्राम हो, कुछ भी हो, जरूर ड्रॉ करते हैं, ठीक है। इसकी आ, कैसे बनाए जाते थे इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। प्रारंभिक स्तूप जो थे, खास करके संरचना के बारे में बात की जा रही है, ये साधारण थे, लेकिन जो बाद में क्या हुआ, समय बीतने के साथ इसकी संरचना जो है काफी जटिल होती चली गई। इसकी शुरुआत जो होती है कटे कटोरे नुमा मिट्टी के तिले से हुई। ये जो कटोरा नुमा है आपको दिख रहा होगा, जस्ट वेट कीजिए सेकंड जी, जस्ट वेट कीजिए। ये जो कटोरा नुमा दिख रहा है आपको, इसकी टीले से हुई। बाद में क्या हुआ, इसको अंड के नाम से जाना जाने लग गया, ठीक है। इसके बाद अंड के ऊपर एक छज्जे जैसा ढांचा हर्मिका बनाया गया, जिसको ईश्वर का प्रतीक, ईश्वर निवास का प्रतीक बताया गया। ये जो हर्मिका आपको दिख रहा होगा, ठीक है, ये हर्मिका का पिक है। ये पिक मैंने आपसे टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर किया था, तो जिन बच्चों ने नहीं देखा, और साथ ही साथ मैंने पिन भी कर दिया था, तो जिन बच्चों ने नहीं देखा है तो आप जाकर के जरूर देखिएगा, टेलीग्राम ग्रुप पे आपको मिल जाएगा। और मैंने ये सजेशन दिया था कि अगर संरचना के बारे में पूछता है तो आप ये पिक जरूर बनाइएगा। और इसी हर्मिका में बौद्ध अथवा अन्य बोधिसत्वों के अवशेष रखे जाते, यानी कि जो बौद्ध धर्म के अनुयायी थे, जो मर जाते थे, उनके अवशेष इसी हर्मिका में, ये जो ऊपरी टीला है, यह जो ऊपरी टीला है ना, यह इसमें रखे जाते थे, ठीक है। हर्मिका के बीच में लकड़ी का एक मस्तूल यष्टि लगा होता था, ठीक है। ये एक प्रकार का जो डंडा यहाँ पे दिख रहा होगा जिसका यष्टि नाम है, ये जो डंडा दिख रहा है ना, इसको यष्टि बोलते हैं।
इस पर एक छतरी छत्र बनी होती थी और ये जो बना हुआ है, ठीक है, अभी जस्ट मैं बताता हूँ, और ये जो बना हुआ है ये, इसको छत्र कहा जाता था। इस अंड के चारों ओर, इस अंड के चारों ओर एक वेदिका होती थी जिसको रैलिंग कहते हैं आज के समय में, ठीक है। मंदिर का रैलिंग है, घर का रैलिंग है, घर की दीवारें हैं, इसको वेदिका कहते थे। यह पवित्र स्थल को सामान्य दुनिया से पृथक रखने का एक प्रतीक था, ठीक है। तो इतना आप लिख दीजिएगा, आपको पूरे पूरे नंबर मिल जाएंगे। I hope आपको यह भी क्वेश्चन समझ में आ गया। मैं इरेज कर देता हूं यहाँ से, आप जिन बच्चों को भी स्क्रीनशॉट लेना है प्लीज स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा। बढ़ते हैं अपने अगले सेशन पे, ठीक है। देखिए ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन क्या होता है, बहुत मजेदार होता है। आपके पास चार ऑप्शन है, आप उसके आंसर कीजिए, आगे निकल जाइए। लेकिन 50% ही ना, 50% जो वेटेज रहता है, हिस्ट्री की मैं बात करूँ 50 नंबर, पॉलिटिकल साइंस में 50 नंबर और ज्योग्राफी में ती-, 35 नंबर का जो क्वेश्चन है, यानी कि 50% जो वेटेज है यह Subjective Question Answer का है। तो जितनी रुचि आप Objective Question Answer में दिखाते हैं उतनी ही रुचि आपको Subjective Question Answer में भी दिखानी चाहिए। और Subjective Question Answer लिखने में सबसे बड़ी बात यह होती है कि आपका बौद्धिक विकास होता है, आपके सोचने की क्षमता डेवलप होती है, आप कुछ और सोच पाते हैं। लेकिन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कुछ नहीं सोच पाइएगा, सामने ऑप्शन है, ऑप्शन टिक करना है, आगे निकल जाना है, ठीक है। तो Subjective Question Answer को ज्यादा प्रायोरिटी दिया कीजिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में, भारत में शैव धर्म के आरंभ एवं विकास की विवेचना कीजिए। जो शिव भगवान, जो शिव में जिनका, जिनका, अ, जो जिनकी रुचि है, उनको मानने वाले को शिव भक्त कहा जाता है। बात करते हैं, आंसर देते हैं इसका, भगवान शिव से संबंधित धर्म को शैव धर्म कहा जाता है। किनसे संबंधित है, क्लियर हो गया, भगवान शिव से संबंधित है। इसके आरंभ का प्रमाण वैदिक काल से ही मिलता है, जहां ऋग्वेद में शिव को रुद्र कहा गया। वैदिक काल में ऋग्वेद, ऋग्वेद में जो है, ठीक है, वैदिक काल में ही ऋग्वेद की रचना हुई, एक हजार, पंद्रह सौ से एक हजार ईसा पूर्व में वैदिक काल, ऋग्वैदिक काल माना जाता है, बिल्कुल हाँ। तो इसी काल में क्या हुआ था कि ऋग्वेद की रचना हुई थी जिसमें शिव को रुद्र कहा गया। और हड़प्पा सभ्यता में भी इसके प्रमाण मिले हैं, वहां पे क्या हुआ, शिव के प्रतीक मिले हैं, जो यह साबित करता है कि यह एक प्राचीन धर्म है, ठीक है। इसका विकास कैसे हुआ, सबसे पहले तो इसका आरंभ हो गया, ठीक है, सबसे पहले इसका आरंभ हमने देख लिया। जैसे यहाँ पे विकास लिखा हुआ है ना, वैसे यहाँ पे एक पॉइंट आरंभ डाल के आप लोग शुरू कर सकते हैं, क्योंकि, क्योंकि एग्जाम में आपको अच्छे नंबर मिल जाएंगे इससे। इसका आरंभ हुआ, कई राजाओं के समय में इस धर्म का प्रचार प्रसार हुआ था, कई सारे राजाओं ने किया। गुप्त, जैसे गुप्त शासक चंद्रगुप्त द्वितीय का एक प्रधानमंत्री था वीरसेन, ठीक है, उसका एक प्रधानमंत्री था वीरसेन। इसने क्या किया, उदयगिरी पहाड़ी पर शैव गुफा का निर्माण करवाया, शैव धर्म का प्रचार हेतु। इस काल के पुराणों में, जो यानी कि, अ, मैं गुप्त काल की बात कर रहा हूं, इस काल में जो जिन पुराणों का निर्माण हुआ, इसमें जो है लिंग पूजा का उल्लेख मिलता है, जो हम लोग शिवलिंग की पूजा करते हैं उसका उल्लेख मिलता है। और संभवतः संभवतः ऐसा माना जाता है कि लिंग के रूप में शिव पूजा का आरंभ जो है यह गुप्त काल में ही हुआ। अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन जाए कि लिंग के रूप में शिव पूजा का आरंभ निम्न में से किस काल में हुआ, मौर्य काल में, गुप्त काल में या किसी और काल में दे सकता है, तो आपके आंसर क्या हो जाएंगे, गुप्त काल हो जाएंगे। ध्यान रखिएगा, जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है ये डिराइव होते हैं Subjective Question से, इसलिए Subjective Question पे आपकी नजर पैनी होनी चाहिए। इसके अलावा कनिष्क के समय में जो चीनी यात्री ह्वेनसांग जो भारत आया था, उसने वाराणसी को शैव धर्म का प्रमुख केंद्र बताया है। क्या बताया उसने? शैव धर्म का प्रमुख केंद्र वाराणसी को बताया है। राजपूत काल जिसका समय 800 से 1200 ईस्वी माना जाता है, इसमें भी शैव धर्म अपने उन्नति पर था, अपने उत्कर्ष पे था। चंडेल शासकों ने भी खजुराहो में कंदरिया महादेव मंदिर का निर्माण करवाया। कालिदास, भवभूति, सुबंधु एवं बाणभट्ट जैसे विद्वान जो थे यह शैव धर्म के ही उपासक थे। और एक नंबर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ भी बनता है कि कालिदास, भवभूति, सुबंधु और बाणभट्ट जैसे जो विद्वान थे निम्न में से किस धर्म के अनुयायी थे या किस धर्म के उपासक थे। ये क्वेश्चन आंसर ऑब्जेक्टिव मैंने आपको करवा दिया है, तो उम्मीद करते हैं यह भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे, और अगला क्वेश्चन जो बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है, महावीर स्वामी के जीवन एवं उपदेशों का वर्णन करें। उसके अलावा आ, मतलब जो पूछा गया है बिहार बोर्ड 2010, 12, 14, 18, 22 और झारखंड बोर्ड 14, 15, 16, 18 और 20 में पूछा गया है। मैंने पहले क्वेश्चन से कहा था कि अगर झारखंड के बोर्ड में पूछा गया है तो इसका मतलब ये नहीं कि दूसरे बोर्ड में नहीं पूछा जाएगा। तो बिहार झारखंड के बोर्ड में लगातार पूछे जा रहे हैं और इसकी पूरी संभावना बनती है कि आने वाले समय में अलग स्टेट बोर्ड एग्जाम में अलग अलग समय में यह क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। यह कह सकते हैं एक सदाबहार क्वेश्चन है जो कभी भी मतलब कभी भी पूछा जा सकता है आपसे। महावीर स्वामी का जीवन परिचय एक शॉर्ट में देना है, पांच नंबर के क्वेश्चन है, ठीक है, यह पांच अंक के क्वेश्चन है, यह ध्यान रखिएगा। इसके अलावा इससे पहले वाले क्वेश्चन की मैं बात करूं, यह तो दो ही नंबर में है, ठीक है, ज्यादा नहीं है, दो ही अंक में है। और मैं बार बार इस बात का जिक्र करता हूं कि अगर आपने पंद्रह तीस में से चौदह क्वेश्चन बना लिया और पंद्रहवां क्वेश्चन जो है आपको नहीं आ रहा, दो नंबर वाले क्वेश्चन है और आपको डिटेल में आ रहा है, तब जाकर के वो पंद्रहवां अटेंड कीजिए, नहीं तो मत कीजिए, कोई दूसरा क्वेश्चन अटेंड कर लीजिए। और यह भी यह भी पूछा तो गया है दो ही दो नंबर में और पांच नंबर में दोनों में पूछे गए हैं, दो और पांच दोनों नंबर, दो और पांच दोनों अंक में यह पूछे गए क्वेश्चन है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। महावीर स्वामी के उपदेशों का वर्णन करें। महावीर स्वामी आपको पता है जैन धर्म के जो है यह चौबीसवें तीर्थंकर थे, चौबीसवें तीर्थंकर थे, यानी कि जो उपदेशक हुए जो जिन्होंने जैन धर्म की शिक्षा दी उनको तीर्थंकर कहा गया। और महावीर स्वामी को जब ज्ञान की प्राप्ति हुई तब भी, तब से उनको तीर्थंकर कहा जाता। उससे पहले उनको वर्धमान के नाम से जाना जाता था। उनका जन्म 540 ईसा पूर्व वैशाली बिहार के पास कुंडग्राम में हुआ था और उनके बचपन का नाम वर्धमान था। 30 वर्ष की आयु में उन्होंने अपना गृह त्याग कर दिया और उनको ज्ञान प्राप्ति करने में 12 वर्ष का समय लगा, यानी कि 42 वर्ष की आयु में ऋजुपालिका नदी के तट पर जंभिका ग्राम में साल वृक्ष के नीचे महावीर को ज्ञान प्राप्ति हुई, ठीक है, जिसके बाद मतलब कैवल्य की प्राप्ति हुई, यानी कि ज्ञान की प्राप्ति हुई, जिसको सर्वोच्च ज्ञान कहा जाता है। ज्ञान कहने का अर्थ क्या है? ज्ञान कहने का अर्थ है कि एक प्रकार से आप जीवन को अच्छे तरीके से समझ गए, ठीक है, कि जीवन क्या है, जीवन किस लिए दिया गया है, ठीक है, जीवन का लक्ष्य क्या है, यह समझना ही ज्ञान प्राप्ति है। बेसिक अर्थों में, सामान्य अर्थों में ऐसा ही कहा गया है। यह तो हो गया जीवन परिचय। इसके बाद इनके उपदेशों की बात करते हैं, ठीक है, इसके बाद इनके उपदेशों की बात करते हैं, महावीर स्वामी के उपदेश। और जब आप ऐसे टॉपिक बना करके लिखते हैं तब आपको पूरे पूरे नंबर मिल जाए। अगर मैं इस बात की गारंटी नहीं ले सकता कि 5 नंबर इसमें देगा, लेकिन इस बात की पूरी गारंटी है कि 4 नंबर आपको इसमें मिलेगा। 2 नंबर तो आपको इससे मिल जाएगा, महावीर स्वामी का जीवन परिचय, जैसे आपने टॉपिक लिखा उनके बारे में 4 लाइनें लिख दी, 2-3 लाइनें लिख दी। इसके बाद जब आप दूसरा टॉपिक डालते हैं और इसके बारे में आप कुछ लिखते हैं तो 2 नंबर मिनिमम इतना तो मिल ही जाएगा। इसके अलावा साढ़े चार पाँच नंबर जितना, जो, जो एग्जामिनर होगा, जो कॉपी चेक करता होगा, उसके ऊपर डिपेंड करता है। जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर महावीर स्वामी का जीवन ही उनका संदेश है। उन्होंने अहिंसा को सर्वोच्च नैतिक गुण बताया। जैन धर्म में अहिंसा की बहुत बड़ी मान्यता है, ठीक है। चींटी भी मरना जैन धर्म में एक पाप समझा जाता है। उन्होंने दुनिया को जैन धर्म के पंचशील सिद्धांत बताया। ये पंचशील सिद्धांत क्या थे? सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। सत्य यानी कि कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए, हमेशा सत्य बोलना चाहिए। अहिंसा यानी कि किसी प्रकार से हिंसा मारपीट नहीं करनी चाहिए। अस्तेय यानी कि चोरी नहीं करना चाहिए। अपरिग्रह धन संचय नहीं करना चाहिए। और ब्रह्मचर्य यानी कि आप अपने इंद्रियों पर वश रखें। जैन धर्म में ऐसा कहा गया, महावीर स्वामी ने ऐसा उपदेश दिया। उन्होंने अपने उपदेशों और प्रवचनों के माध्यम से दुनिया को सही राह दिखाई और मार्गदर्शन किया। इसके अलावा महावीर स्वामी ने अहिंसा की जितनी सूक्ष्म व्याख्या की है, जितना मतलब जितना व्याख्या उन्होंने किया है, जितना कम व्याख्या यानी जितना उन्होंने अहिंसा पे ध्यान दिया, शायद वह किसी और धर्म में आपको नहीं देखने को मिलेगा। उन्होंने मानव को मानव के प्रति ही मानव के प्रति ही प्रेम और मित्रता से रहने का संदेश नहीं दिया। यानी कि उन्होंने ये तो कहा ही कि मानव जो है दूसरे मानव के प्रति प्रेम और मित्रता के साथ रहे। जैसा कि ब्राह्मणवाद में इस विचारधारा को नहीं माना जाता है। ब्राह्मणवाद में मनुष्य के चार वर्ण बताए गए हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र और वैश्य। लेकिन जैन धर्म और बौद्ध धर्म में इसकी मान्यता नहीं है। मनुष्य को मनुष्य के साथ मित्रतापूर्वक प्रेम पूर्वक रहने के लिए बताया गया है। इसके अलावा मिट्टी, पानी, अग्नि, वायु और वनस्पति से लेकर कीड़े मकोड़े, पशु पक्षी आदि के प्रति भी मित्रता और अहिंसक विचार के साथ रहने का उपदेश दिया है। यह महावीर स्वामी का उपदेश है। उम्मीद करते हैं कि आपको यह भी क्वेश्चन समझ में आ गया। जितना इजी हो सके मैंने उतना इजी इस क्वेश्चन का आंसर रखने की कोशिश की है। बाकी आप अपने लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आप सेम टू सेम ऐसा ही लिखे, आप इससे बेहतर भी लिख सकते हैं, आप अपने अपने लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं, जैसा भी आपको ठीक लगे आप लिखिएगा, लेकिन उसका भावार्थ नहीं बदलना चाहिए। मैं आपसे इतनी ही उम्मीद करूंगा। सेशन अच्छा लग रहा है तो एक बार लाइक कर दीजिए, ठीक है, ताकि हम लोग आगे बढ़ें। और अगला क्वेश्चन है हमारा, हमने शैव धर्म वहां पे देखा, अब हम यहाँ पे देखेंगे कि भारत में वैष्णव धर्म के आरंभ एवं विकास की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन पूछा नहीं गया है, मुझे ऐसा लग रहा है क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसलिए क्वेश्चन आपके सामने है। वैष्णव धर्म का विकास जो है यह भागवत धर्म से हुआ है, ठीक है। और भागवत धर्म के जो प्रवर्तक माने जाते हैं, जिन्होंने भागवत भागवत धर्म को फैलाया, भागवत धर्म को जिन्होंने लाया, यह कृष्ण को माना जाता है। इस धर्म के मानने वाले लोग भगवान विष्णु की आराधना करते हैं या भगवान विष्णु की पूजा करते हैं। पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व पाणिनि द्वारा रचित अष्टाध्यायी में भागवत धर्म का उल्लेख मिलता है, यानी कि इसका आरंभ जो हो गया पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व में ही हो चुका था, ठीक है। इसका आरंभ पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व में ही हो चुका था। तो भागवत धर्म के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे आपको लिखना है और फिर एक टॉपिक यहाँ पे आपको लिख देना है आरंभ, ठीक है। आरंभ एक टॉपिक लिख देना है, उसके बाद वैष्णव धर्म का विकास भागवत धर्म से हुआ, इस तरह से आपको स्टार्ट करनी है। मैं लिखना भूल गया, लेकिन आप लोग जरूर लिखिएगा। इसके अलावा इसके विकास के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। यहाँ पे विकास लिख सकते हैं या फिर वैष्णव धर्म का विकास लिख सकते हैं। भागवत धर्म का जो केंद्र हुआ करता था उत्तर प्रदेश का मथुरा हुआ करता था। आप सभी जानते हैं कृष्ण की नगरी कहा जाता है मथुरा को, ठीक है। इसका केंद्र मथुरा हुआ था और पूरे भारत में यहीं से इस धर्म का प्रचार प्रसार हुआ जो अन्य भागों में फैला, ठीक है। यह धर्म गुप्त काल में अपने चरमोत्कर्ष पे होता था, यानी कि कोई धर्म होता है ना कि बहुत ज्यादा चरमोत्कर्ष पे होता है, जिसको बहुत ज्यादा संरक्षण प्राप्त होता है, हर जगह से मान सम्मान मिलता है, तो ऐसा हुआ था वैष्णव धर्म के साथ गुप्त काल में। विष्णु का वाहन जो है गरुड़, गुप्तों का राज चिन्ह तथा वैष्णव धर्म उनका राजधर्म था, ठीक है। इतने ज्यादा चरमोत्कर्ष पे था। राजपूत काल में भी यह यह धर्म जो है अपने उत्कर्ष पे था, काफी फलफूल रहा था। और राजपूत काल में ही विष्णु के दस अवतारों का अवतारों की हमें जानकारी मिलती है और इनकी मूर्तियां भी निर्मित की गई थी, किसमें, राजपूत काल में। और चंदेल राजाओं ने भी विष्णु के कई मंदिर बनवाए थे। तो इस तरह से इसका विकास हुआ। उम्मीद करते हैं कि यह भी क्वेश्चन आंसर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे, आप लोग स्क्रीनशॉट भी लेते जाइएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है, बुद्ध के जीवन और उपदेशों का वर्णन कीजिए। जिससे जैसे महावीर स्वामी के जीवन और उपदेशों का वर्णन करने के बारे में ब, ब, पूछा गया, उसी प्रकार यहाँ पूछा जा रहा है कि बुद्ध के जीवन और उपदेशों के बारे में वर्णन कीजिए। उत्तराखंड बोर्ड 2017, झारखंड बोर्ड 2017 और 19, बिहार बोर्ड 2011, 19 और 21 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसकी पूरी संभावना बनती है कि आने वाले समय में आपको अलग-अलग एग्जाम में यह क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। सबसे पहले हम जीवन के बारे में बात कीजिए, जैसा कि टॉपिक यहाँ पे दिया गया है। गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था, कपिलवस्तु के निकट, निकट नेपाल की तराई में लुम्बिनी ग्राम में हुआ था, आप सभी को पता है। और इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था, ठीक है। उनतीस वर्ष की आयु में उन्होंने गृह त्याग कर दिया, यानी कि उन्होंने अपना घर छोड़ दिया। बिहार के बोध गया में पीपल वृक्ष के नीचे उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। इसके बाद वह बुद्ध कहलाए थे। इसके बाद वो क्या कहलाए? बुद्ध कहलाए थे। बस इतना लिख देना उनका जीवन परिचय, बहुत ज्यादा नहीं डिटेल में जाना है। इसके बाद हम इनके उपदेशों के बारे में बात करेंगे, ठीक है। और स्क्रीनशॉट आप लोग जरूर लेते चलिएगा। बुद्ध के उपदेशों के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं और जो पॉइंट नहीं दिख रहा उसको मैं हाइड कर लूंगा खुद को, ठीक है। उस समय बुद्ध के उपदेश जो है टॉपिक डालेंगे, उसके बाद लिखेंगे। ज्ञान प्राप्ति के बाद जो है गौतम बुद्ध क्या किया उन्होंने, जो, उनको जो ज्ञान प्राप्ति हुआ, ठीक है, और जिस प्रकार का भी उनको ज्ञान प्राप्ति हुआ, यानी कि जैसा कि मैंने जैन धर्म में समझाया है, एज it is बौद्ध धर्म में भी वैसा ही होगा। तो बौद्ध धर्म का उन्होंने प्रचार प्रसार करने का सोचा, यानी कि जिस ज्ञान की उनको प्राप्ति हुई वह अब लोगों में फैलाना चाह रहे थे, ठीक है, जिसका उन्होंने निश्चय किया। और इसी क्रम में वह सर्वप्रथम कहाँ पहुंचे? सारनाथ पहुंचे और पांच ब्राह्मणों, ब्राह्मण सन्यासियों को उन्होंने अपना पहला उपदेश दिया। और बौद्ध धर्म में इस घटना को धर्मचक्र परिवर्तन कहा है। जो उन्होंने पहला उपदेश दिया सारनाथ में, इसी को बौद्ध धर्म में धर्मचक्र परिवर्तन कहा गया है। यह उपदेश दुख, दुख के कारणों तथा उनके समाधान से संबंधित था। इसे चार आर्य सत्य कहा जाता है और गौतम बुद्ध के चार आर्य सत्य जो है यह निम्नलिखित है। अब मैं खुद को हाइड कर रहा हूं, यहाँ तक आपको उम्मीद करते हैं कि समझ में आ गया। बिल्कुल मैंने आसान शब्दों में रखने की कोशिश की है। मैं फिर से कहता हूं कि अगर आप इससे भी आसान कर सकते हैं तो आप लिख सकते हैं अपने शब्दों में। बस क्या होना क्या चाहिए कि आपके आंसर्स के जो, अ, क्या कहते हैं, आंसर के जो मीनिंग है यह चेंज नहीं होनी चाहिए, ठीक है। पहला आर्य सत्य क्या था? दुख। बुद्ध ने कहा कि संसार जो है दुखों से परिपूर्ण है, हर व्यक्ति को दुख है और दुख का कारण उन्होंने तृष्णा को बताया, इच्छा को बताया, जो मनुष्य की इच्छा है यही उसके दुख का कारण है। दूसरा उन्होंने बताया दुख समुदाय, सारे दुखों का कोई ना कोई कारण है। इच्छा, अज्ञान, मोह मुख्यतः दुख के कारण है, यानी कि मनुष्य की जो इच्छा है यह दुख के कारण है। आपकी इच्छा है बिहार टॉप कर जाए, आप बिहार टॉप नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं दुख का कारण होगा, मे भी हो सकता है, लेकिन यह कोई नहीं जानता कि कौन बिहार टॉप करेगा कौन नहीं करेगा। अज्ञान, अज्ञान भी एक प्रकार से दुख, दुख का कारण है। अगर आप जानेंगे नहीं, जो देखिएगा गांव घर में जो कम पढ़े लिखे लोग होंगे या जो नहीं पढ़े लिखे लोग होंगे, वह लोग पूजा पाठ बहुत ज्यादा करते हैं, उनमें अज्ञानता काफी ज्यादा भरी रहती है। इसके अलावा जो मोह होता है यह भी दुख <coughs> सॉरी, यह भी दुख का कारण बनता है। तीसरा उन्होंने बताया दुख निरोध, इच्छाओं का अंत जो है यह मुक्ति मार्ग है। आप दुख से कैसे निजात पा सकते हैं, तो आप अपने इच्छाओं का त्याग कर दीजिए, ठीक है। और चौथा उन्होंने बताया दुख निरोध मार्ग, कि आप किस प्रकार से अपने दुख को खत्म कर सकते हैं, अपनी इच्छाओं पर विजय प्राप्त कर सकते हैं। और साथ ही साथ जो है यह भी बताया उन्होंने कि जन्म मरण के चक्र से आप मुक्ति पा सकते हैं। इसके लिए उन्होंने अष्टांगिक मार्ग दी, ठीक है। इसके लिए उन्होंने अष्टांगिक मार्ग को दिया था। और अष्टांगिक मार्ग के बारे में मैंने यहाँ क्यों नहीं लिखा, क्यों नहीं मैं, क्योंकि मैंने आपको क्वेश्चन आंसर के माध्यम से करवा दिया है और आपको यहाँ पे लिखना भी नहीं है, आप इतना लिख दीजिएगा आपको पांच नंबर मिल जाया करेगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि यह भी क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे, और अगला क्वेश्चन है हमारा, सांची के स्तूप के अवशेषों को सुरक्षित रखने में भोपाल की बेगमों ने क्या भूमिका अदा की, यानी कि बेगम एक से ज्यादा होंगी, ठीक है। इस कथन की उचित तर्क सहित व्याख्या कीजिए। झारखंड बोर्ड एग्जाम 2011, उत्तराखंड 2012 और 17 में पूछा गया है। अथवा सांची के स्तूप के संरक्षण में भो, भोपाल की बेगमों की भूमिका की चर्चा कीजिए। उत्तराखंड बोर्ड 2022 में पूछा गया है। पांच अंक के क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, पांच अंक के क्वेश्चन है। और इससे पहले वाले भी जो थे यह भी पांच अंक के ही क्वेश्चन थे। इससे पहले वाले यह भी पांच अंक का क्वेश्चन है। कितना अंक का है? पांच अंक का है, तो ध्यान रखिएगा, क्योंकि दो नंबर वाले अधिकतर क्वेश्चन हो चुके हैं और इसलिए दो नंबर वाले क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेंगे। हम लोग पहले देखते हैं, पहला हमारा टॉपिक होगा, क्या टॉपिक होगा? सांची के स्तूप के संरक्षण में भोपाल की बेगमों की भूमिका, ठीक है। पहला हमारा ये टॉपिक होगा। इतना लिखने के बाद हम लोग स्टार्ट कर देंगे जो हमारा क्वेश्चन आंसर है। दो हज़ार अठारह सौ अठारह ईस्वी में सर्वप्रथम सबसे पहले सांची के स्मारकों की खोज जनरल टेलर ने की थी। तो यानी कि एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो यहां से बनता है कि जनरल सबसे पहले सांची के स्मारकों की खोज किसके द्वारा की गई? जनरल टेलर के द्वारा। या ऐसा पूछ सकता है कि जनरल टेलर के द्वारा सांची के स्मारकों की खोज कब की गई? 1818 ईस्वी में की, की गई, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन बनेगा, कीवर्ड ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन कैसे भी बने आप कर ले जाएंगे। इसके बाद भोपाल की बेगम जिनका नाम शाहजहां बेगम था, इनके शासनकाल में यहाँ पे अठारह सौ अठारह, अठारह सौ इक्यासी ईसा पूर्व में, माफ कीजिएगा, अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में मेजर एच एच कॉल ने पहाड़ी के ऊपर का जंगल साफ करवाया तथा स्तूपों का मरम्मत करवाया। यानी कि पहाड़ी के तब तक क्या थे, स्तूप जो थे अपनी ओरिजिनल स्थिति में नहीं थे, जिस स्तूप में उनका निर्माण काफी पहले करवाया जा चुका था अशोक के समय में। उन्होंने क्या किया, जंगलों को साफ करवाया पहाड़ी के ऊपर, उनको स्तूपों का पता चला, फिर उन, उन्होंने स्तूपों की मरम्मत करवाई। किन्होंने? मेजर एच एच कॉल ने अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। इसके अलावा इसके अलावा जो यूरोपीय थे, खास करके फ्रांसीसी और अंग्रेज, ठीक है, इन्होंने क्या किया, सांची के स्तूपों में अत्यधिक रुचि ली। जो सांची का स्तूप बन गया, इन्होंने रुचि क्यों ली? क्योंकि यह सांची के स्तूप को जो उन्होंने सुधार करवाया था और खास करके जो तोरण के बारे में मैंने आपको बताया, जो गेट के ऊपर डिजाइन बना हुआ था, था उनको वह ले जाना चाहते थे अपने अपने देश, अपने अपने देश में म्यूजियम में रखना चाहते थे। लेकिन एच एच कॉल साहब ने एक बात बताई थी, ठीक है, अपने रिसर्च के दौरान कि जो स्तूप, जो अवशेष जहां मिले हैं उनको वहीं रहने देना चाहिए। इसके अलावा अगर कोई भी व्यक्ति उन अवशेषों को ले जाना चाहता है, जैसे फ्रांसीसी अंग्रेजी या ले जाना चाहते हैं, तो उनके लिए क्या बनाना चाहिए, प्लास्टर का प्रतिरूप बनवाना चाहिए जिसको वो अपने म्यूजियम में रख सकते हैं। तो जो फ्रांसीसी थे और जो अंग्रेज थे, इन्होंने क्या किया, जो अच्छी हार, हालत में जो तोरण बची थी उनको अपने अपने देश ले जाना चाहते थे, मगर जो भोपाल की बेगम थी उन्होंने इसकी अनुमति नहीं दी। उन्होंने क्या किया कि प्लास्टर का प्रतिरूप बनवाया और इसको फ्रांसीसी अंग्रेज को भेंट कर दिया, जिसे पा करके वह संतुष्ट हो गए, काफी संतुष्ट हो गए, उन्होंने जिद नहीं की फिर ले जाने की। इस प्रकार सांची का स्तूप सांची में ही मूल रूप से संरक्षित रहा। यहाँ तक आपको उम्मीद करते हैं कि समझ में आ गया होगा। इसके अलावा पांच नंबर में लिखना पड़ेगा, ठीक है, भागना नहीं है, आंसर से भागना नहीं है, मैं बार बार कहता हूँ, बहुत ही साधारण शब्दों में आपको देखने को मिलेगा और आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं, बल्कि एक बार समझ जाइए सबसे पहले। उसके बाद शाहजहां बेगम एवं उनके जो उत्तराधिकारी हुए सुल्तान जहां बेगम, ठीक है, शाहजहां बेगम उनके उत्तराधिकारी सुल्तान जहां बेगम ने सांची की धरोहर के रखरखाव हेतु काफी योगदान दिया था। उन्होंने क्या किया, इस सांची में ही एक संग्रहालय और एक अतिथिशाला, संग्रहालय यानी कि म्यूजियम, जो भी अवशेष मिलते हैं उनको म्यूजियम में रखा जाता है, ठीक है। पटना में बिहार म्यूजियम है, गांधी म्यूजियम है, जिसको बिहार संग्रहालय, गांधी संग्रहालय कहते हैं। उसी प्रकार अतिथिशाला यानी कि अतिथि के रुकने के लिए, जो वहां पे घूमने आएंगे, अध्ययन करने के लिए आएंगे, उनके रुकने के लिए एक प्रकार का घर, जिसको आजकल के शब्द में धर्मशाला कहते हैं, उस तरह का उन्होंने बनवाया और इसके हेतु उन्होंने योगदान दिया। जिस धर्मशाला में, जिस अतिथिशाला में रहकर जॉन मार्शल ने अपनी किताब लिखी और इस किताब को उन्होंने डेडिकेट किया किसको, सुल्तान जहां बेगम को डेडिकेट किया था। यही नहीं, इन पुस्तकों के प्रकाशन पर भी सुल्तान जहां बेगम ने अनुदान दिया था, ठीक है, पैसा दिया था, अनुदान देने का पैसा दिया था। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सांची के स्तूप के संरक्षण में भोपाल की बेगम ने अहम भूमिका निभाई। उम्मीद करते हैं कि यह भी क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। एक बार फिर से देखिएगा अगर समझ में नहीं आए, और स्क्रीनशॉट जरूर लेते चलिएगा। मुझे लगता है कि इससे आसान शब्दों में शायद ही आपके लिए कोई ला सकता है, ठीक। इसके अलावा यह सेशन यहीं पे अंत होता है और चौथा चैप्टर का क्वेश्चन आंसर का सेशन खत्म हो गया। सेशन अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिए, शेयर कीजिए हमारे चैनल को और सब्सक्राइब कर लीजिए जो भी नए बच्चे हैं। और साथ ही साथ अब लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि सेशन आपको कैसा लगा। मिलते हैं फिर अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Thank you, take care and bye bye.